नमस्कार, जय हिंद। पीएस एकेडमी से मैं हूं Pradeep, आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अपने लास्ट वीडियो में हमने MODERN HISTORY पढ़ते हुए हमने देखा था भारत में प्रेस का विकास कैसे हुआ और जो भी पत्र पत्रिकाएँ थीं उनके संपादकों के बारे में, संस्थापकों के बारे में बात किया था। आज चलेंगे सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन के बारे में। यहाँ से पीटी मेंस बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, लेकिन यहाँ पर हम पीटी फोकस्ड हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि मैं उतनी ही चीज़ें बताऊं जितनी इसमें दी गई हैं, उससे भी आगे की चीज़ें, उससे और भी एक्स्ट्रा चीज़ें भी मुझे बताना पड़ता है, क्योंकि मेरा उद्देश्य कभी भी आपको रटाना नहीं रहा। एक कई बार मैंने आपको कहा। सो प्लीज़ आप कंप्लीट वीडियो देखें, आपको बहुत सी चीज़ें यहाँ पर वो चीज़ें मिलेंगी जो इस पॉइंट्स में, जीएस पॉइंटर में नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, 19वीं शताब्दी के धर्म और समाज सुधार आंदोलनों ने जनसंख्या के जिस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया वो कौन सा वर्ग था? बुद्धिजीवी वर्ग, नगरी उच्च जातियाँ और उदार रजवाड़े। देखिए, आपको समझना पड़ेगा, ये एक मेंस का क्वेश्चन बनता है, ठीक है, कि सुधार आंदोलन जो हुआ था उन्नीसवीं सदी में शुरू हुआ, ठीक, उन्नीसवीं सदी में शुरू होता है, आखिर उसने किस वर्ग को ज़्यादा प्रभावित किया था, ठीक, समस्या क्या कहाँ थी? जैसे जो उस समय बाल विवाह, सती प्रथा, ये सब समस्याएँ थी, वो समाज के किस वर्ग में विद्यमान थी? ज़्यादातर ये समस्याएँ समाज के उच्च वर्ग में विद्यमान देखने को मिलते थे, ठीक। और जब सामाजिक सुधार आंदोलन हुआ तो ये मुख्यतः एक बुद्धिजीवी वर्ग तक ही सीमित रह गया और उच्च जातियों तक ही सीमित रह गया, उदार रजवाड़ों तक ही सीमित रह गया। आप जब पढ़ते हैं इसको मेंस के टॉपिक के रूप में, तो आप वहाँ पर सामाजिक सुधार आंदोलन की एक आलोचना के रूप में भी लिखते हैं कि इसका जो प्रसार था, इसका जो क्षेत्रीय विस्तार था, वो बहुत ही सीमित था। सीमित का मतलब ये केवल समाज के उच्च वर्ग तक ही सीमित रह गया, बुद्धिजीवी वर्ग तक ही सीमित रह गया और कुछ ही उदार रजवाड़ों तक ही सीमित रह गया। ये इसकी आप आलोचना के रूप में पढ़ते हैं। आगे चलें, उन्नीसवीं शताब्दी के, उन्नीसवीं सदी के सामाजिक धार्मिक आंदोलन आंदोलनों के कारण भारत का आधुनिकीकरण हुआ। ये कथन है, आपको बताना है सही है या नहीं। कारण क्या है? सामाजिक धार्मिक आंदोलनों के मूल में बुद्धिवाद, वैज्ञानिक दृष्टिकोण तथा अन्य ऐसे विचार थे जो आधुनिकता के आधार माने जाते थे। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये पूरी तरीके से सही भी है, कथन भी ठीक है, कारण भी ठीक है और दोनों इसकी व्याख्या भी कर रहे हैं, ठीक है। देखिए फिर से एक बार देखिए कि 19वीं सदी के सामाजिक धार्मिक आंदोलनों के कारण भारत का आधुनिकीकरण हुआ, ठीक। अगर ये सामाजिक धार्मिक आंदोलन नहीं होता तो भारत में आज भी हो सकता है सती प्रथा विद्यमान थी, ठीक। सती प्रथा विद्यमान होना, बाल विवाह का प्रचलन, हालाँकि यद्यपि कि बाल विवाह तो आज भी देखे जाते हैं, लेकिन सती प्रथा जैसी जो समस्याएँ थी, विधवाओं का विवाह नहीं होता था, लेकिन आज वो समस्याएँ नहीं हैं, ठीक। और एक आधुनिक समाज में ऐसी घटिया प्रथाओं को जारी रखना कहीं से भी उचित नहीं था। तो ये कहीं ना कहीं भारत में आधुनिकता का, आधुनिकता के प्रसार में ये इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसके मूल में क्या था? बुद्धिवाद था, तर्कवाद था। जब लोगों ने कहा कि सती हो जाना चाहिए एक महिला को अगर उसकी, उसका पति मर गया, मर गया है, ठीक है। तो लोगों ने तर्क किया क्यों, किस आधार पे आप कह रहे हो कि उस, उसको भी सती हो जाना चाहिए। लोगों ने तर्क किया, बुद्धि का इस्तेमाल किया, वैज्ञानिक दृष्टिकोण आया, ठीक है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण में स्वतंत्रता की बात हुई, समानता की बात हुई, सामाजिक न्याय की बात हुई, हर कोई स्वतंत्र है, हर कोई समान है, ऐसे नहीं हो सकता, ठीक। वैज्ञानिक दृष्टिकोण आया और इन सभी के कारण ही आधुनिकता और ये आधुनिकता के आधार माने जाते हैं। ये फोर्थ पेपर में आप पढ़ते हैं इन चीज़ों को। कुलीन जमींदार, यहाँ पर देखिए नवीन धनवान व्यापारी, शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग और शिक्षित मुसलमान में से वह वर्ग जिसे सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया, वो कौन था? वो था शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग। ये शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग ही था जो सबसे पहले पश्चिमी सभ्यता से प्रभावित होता है और यही और यही सामाजिक सुधार आंदोलन का नेतृत्व भी करता है। जैसे राजा राम मोहन रॉय, ठीक है, ये लोग कौन थे? ये जमींदार हुआ करते थे, इनकी फैमिली जमींदार, जमींदारी प्रथा से संबंधित थी, ठीक है। और राजा राम मोहन राय काफ़ी पढ़े लिखे, ब्रिटेन पढ़े, ठीक, इन चीज़ों और यही वो वर्ग देखने को आपको मिलेगा जिसने जो सामाजिक सुधार आंदोलन था उसको नेतृत्व भी प्रदान करता है। केवल इस आंदोलन को ही नहीं, आप कांग्रेस को देखेंगे, कांग्रेस को, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी में जब स्थापना होती है तो उसमें से जो अधिकांश लोग थे वो पत्रकार थे, वकील थे, डॉक्टर्स थे, ये सब लोग थे, ठीक है। ये लोग थे कौन? ये हिंदू मध्यम वर्ग ही था, ठीक है, हिंदू मध्यम वर्ग थी, वर्ग ही था। और आप याद रखना, दुनिया में कहीं भी क्रांति हुई है तो उसको नेतृत्व जिसने दिया है वो मध्यम वर्ग ही था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। भारतीय जागृति का जनक कहलाता है कौन? राजा राम मोहन रॉय, ये तो पता होगा। इन्हें ही पुनर्जागरण का पिता भी कहते हैं और इन्हें ही भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर भी माना जाता है और साथ में इन्हें ही आधुनिक पुरुष भी माना जाता है, ठीक है। और राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित पहली संस्था कौन थी? आत्मीय सभा थी, ठीक है, आपको याद रखना है आत्मीय सभा। इसके बाद वो ब्रह्म समाज की स्थापना करते हैं 1828 में। हालांकि इसका नाम पहले ब्रह्म सभा था, बाद में ब्रह्म समाज हो जाता है। और यहाँ पर याद रखिए, राजा राम मोहन राय की राजा को की उपाधि किसने दिया था? अकबर द्वितीय। यहाँ पर देखिए कन्फ्यूजन हो जाता है, उसका जो वास्तविक नाम था वो नाम था अकबर शाह द्वितीय, ठीक है। उसका क्या नाम था? अकबर शाह द्वितीय। अगर ऑप्शन में अकबर शाह द्वितीय है तो आप उसको सिलेक्ट करेंगे, अदरवाइज अकबर द्वितीय है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। इनकी समाधि कहाँ पर है? ब्रिस्टल इंग्लैंड में है। आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी, यहाँ पर टेबरनेकल ऑफ न्यू डिस्पेंसन तथा इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन में से केशव चंद्र सेन का संबंध किससे था? तो यहाँ पर देखिए केशव चंद्र सेन का tabernacle of new dispensation of Indian reform association की स्थापना से। अब ये जो आयोग है ऐसे सवाल कैसे ढूंढ के लाते हैं, कहाँ पर उद्देश्य क्या होता है उनका पता नहीं चल पाता, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ही पत, किस किताब में आपको मिलेंगी मुझे भी नहीं पता, क्योंकि कई किताबें तो मैंने देखी लेकिन उसमें मुझे कहीं ये दिखा नहीं, तो कोई बात नहीं, आप इसको एक बार देख लीजिए, याद कर लीजिए।
भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? केशव चंद्र सेन। ठीक है, अब देखिए भारतीय ब्रह्म समाज बनने के पीछे रीज़न क्या था। अठारह में क्या हो जाता है, ब्रह्म समाज का विभाजन हो जाता है। ठीक, ब्रह्म समाज का विभाजन होने के पीछे भी कई रीज़न थे, लेकिन यहाँ पर देखिए जब विभाजन होता है तो उसमें दो टुकड़े हो जाते हैं। एक टुकड़ा कहलाता है आदि ब्रह्म समाज। आदि का मतलब क्या होता है, प्रारंभ से। ठीक, जो पहले वाला ब्रह्म समाज था, जो देवेंद्र नाथ टैगोर के नेतृत्व में था, वो आदि ब्रह्म समाज कहलाता है। और जो भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना होती है केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में। आपको याद रखना है अठारह में ब्रह्म समाज का विभाजन हो जाता है और केशव चंद्र सेन ने भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना किया। और ये जो भारतीय ब्रह्म समाज आगे बढ़ता है तो 1878 में फिर से इसका विभाजन हो जाता है। क्यों होता है? देखिए, केशव चंद्र सेन ने आप ये आंदोलन कर रहे थे और लोगों को जागरूक कर रहे थे कि बाल विवाह मत करो, बाल विवाह मत करो करो, ठीक, लेकिन इन्होंने ही अपनी तेरह साल की बच्ची का विवाह कर दिया। ठीक, तो लोग जो इनके नेतृत्वकर्ता थे, मतलब इनके जो अनुयायी थे, उनको लगा कि हमारे लीडर ही ऐसा कर रहे हैं तो हम कैसे इस समाज से जुड़े रह सकते हैं, कैसे हम भारतीय ब्रह्म समाज से जुड़े रहें जहाँ पर लोग अपने ही रूल को फॉलो नहीं करते हैं। तो वहाँ पर दो लोग दो लोग अलग हो गए 1878 में, आनंद मोहन बोस और शिवनाथ शास्त्री। इन दो लोगों ने मिलकर के साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना किया। दोस्तों, इसके बारे में बहुत कंफ्यूजन मिलता है कि भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की, साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की। मैंने आपको जो अभी एक लाइन में ये चीज़ें बताई हैं, फिर से आपको रिवाइज कर देता हूँ कि अठारह में ब्रह्म समाज का विभाजन होता है, आदि ब्रह्म समाज और भारतीय ब्रह्म समाज। भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना किया केशवचंद्र सेन ने। 1878 में भारतीय ब्रह्म समाज फिर से दो भाग में बढ़ जाता है। वहाँ पर एक भाग बनता है साधारण ब्रह्म समाज। साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? आनंद मोहन बोस और शिवनाथ शास्त्री ने। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है, किस पर आधारित है? एक देववाद पर। बाल विवाह, सती प्रथा, पाश्चात्य शिक्षा, मूर्ति पूजा में से वह जिसका विरोध राजा राम मोहन राय ने नहीं किया। इन्होंने पाश्चात्य शिक्षा का विरोध कभी नहीं किया। ये पाश्चात्य शिक्षा को मानते थे कि जरूरी है। पाश्चात्य और भारतीय संस्कृति दोनों के मिश्रण को ये ज़्यादा स्वीकारते थे, ठीक है, उसको मानते थे कि भारत के लिए उचित है। भारत यहाँ पर ब्रह्म समाज के बारे में सही कथन, इसने मूर्ति पूजा का विरोध किया, बिल्कुल किया। धार्मिक ग्रंथों की व्याख्या के लिए इसने पुरोहित वर्ग को अस्वीकार कर दिया, ठीक है। इन्होंने कहा कि आप धार्मिक ग्रंथ खुद पढ़ो और अपनी बुद्धि का यूज़ करके उसका उसका जो निष्कर्ष है वो निकालो। आप किसी किसी पुरोहित वर्ग पे डिपेंड मत रहो। ये पुरोहित वर्ग ही है जो अपने मन की व्याख्या करता है, अपनी मर्जी से व्याख्या करता है धार्मिक ग्रंथों का, ठीक है। तो इन्होंने बुद्धिवाद पर बल दिया, तर्कवाद पर बल दिया और इन्होंने कहा कि सती प्रथा का कहीं भी वेदों में कोई उल्लेख नहीं है। इसी आधार पर इन्होंने सती प्रथा को पूरी तरीके से कहा कि ये अवैध है, अपराध है, ठीक है। आगे चलते हैं।
नव हिंदूवाद नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? वो थे स्वामी विवेकानंद। विवेकानंद ने शिकागो में कब हुआ था ये घटना? अठारह सौ तिरानवे में, पता ही है आपको, पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड रिलीजन्स में वहाँ पर इनका जो अद्वितीय भाषण था वो कब हुआ था? अठारह सौ तिरानवे में। यहाँ पर देखिए, जिसने ज्ञान योग, कर्म योग, राजयोग नामक पुस्तकें लिखी, किसने लिखी थी? स्वामी विवेकानंद ने लिखी थी। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया था? स्वामी विवेकानंद ने किया था। कब किया था? अठारह सौ सत्तानवे में। और इनके गुरु कौन थे? रामकृष्ण परमहंस, ठीक है। और इनकी पत्नी का क्या नाम था? शारदा मणि था, ठीक है। शारदा मणि थी, कौन थी? रामकृष्ण परमहंस की पत्नी। बहुत ही कम एज में शादी हो जाती है। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित आर्य समाज है। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? 1875 में हुई थी। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसको जाता है? स्वामी दयानंद सरस्वती को। इन्होंने ही कहा था वेदों की ओर लौटो। आगे चलते हैं। वेदों की ओर चलो कहा था किसने? दयानंद सरस्वती ने कहा था। भारत का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? स्वामी दयानंद सरस्वती को। सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखा था? इन्होंने ही लिखा था। किस भाषा में? हिंदी में लिखा था। सत्यार्थ प्रकाश पवित्र पुस्तक है किसकी? आर्य समाज की। शुद्धि आंदोलन का समर्थन किसने किया था? आर्य समाज के द्वारा। इन्होंने कहा था कि जिन लोगों ने अपना धर्म परिवर्तित कर लिया है, वो ईसाई बन गए हैं, मुस्लिम बन गए हैं, उनको फिर से वापस हिंदू धर्म में आ जाना चाहिए। तो इसी को कहा जाता है शुद्धि आंदोलन। अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है, ये बात किसने कही थी? स्वामी दयानंद ने कही थी। इन्होंने कहा कि अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है। आप कितना भी अच्छा शासन दे दो, लेकिन वो कहीं भी स्वशासन से अच्छा नहीं हो सकता। कहने का मतलब, अंग्रेज हमारे देश में आए, वो अंग्रेज कितना ही बेहतर शासन हमको दें, लेकिन वो वो भारतीयों के द्वारा शासित राज्य से बेहतर शासन नहीं हो सकता। स्वशासन का मतलब क्या है कि हमारे देश के लोग ही शासन करें, और अच्छा शासन का मतलब ये इसी संदर्भ में कहा गया कि अंग्रेज़ कितना भी बेहतर शासन दे दे, लेकिन उस शासन से बेहतर कभी नहीं हो सकता कि हमारे देश पर हमारे देश के लोग ही शासन करें। क्लियर हो गया? चलिए आगे चलते हैं। देखिए, स्वराज शब्द का प्रयोग किया था और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना किसने? स्वामी दयानंद सरस्वती ने ही सबसे पहले स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया था। तुलसीदास, राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती का सही कालक्रम क्या है? तो आपको पता है तुलसीदास ये भक्ति आंदोलन के दौरान रहते हैं, राजा राममोहन राय फिर आते हैं, फिर दयानंद सरस्वती, फिर स्वामी विवेकानंद आते हैं। आगे चलें, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने किया था? आत्माराम पांडुरंग ने किया था। प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग ने। महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन थे? एम जी रानाडे थे। ठीक है, महाराष्ट्र की बात हो रही है तो महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज के लिए एम जी रानाडे इंपॉर्टेंट थे वहाँ पर।
आगे चलें, देव समाज के संस्थापक कौन थे? शिवनारायण अग्निहोत्री। शिवनारायण अग्निहोत्री ये देव समाज के संस्थापक थे। देखिए यहाँ पर ये बहुत ही फैक्चुअल है, ऐसी चीज़ें याद रखना होगा और यहाँ से सवाल आते भी हैं, ठीक। तो अठारह सौ तिहत्तर के सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने किया था। गुलामगिरी का लेखक कौन था? तो गुलामगिरी के लेखक कौन थे? आपको पता है कि ज्योतिबा फूले ही थे गुलामगिरी के लेखक। पिछड़े वर्ग का उत्थान मुख्य कार्यक्रम था किसका? सत्यशोधक समाज का, ज्योतिबा फूले। ये बहुत ही आप ये समझिए कि ब्राह्मण विरोधी आंदोलन था ज्योतिबा फूले का, जो इनका आंदोलन ज्योतिबा फूले का रहा है वो ब्राह्मण विरोधी आंदोलन था और इनको महात्मा की भी उपाधि दी गई थी। किसको? ज्योतिबा फूले को। और इन्होंने गुलामगिरी जो मैगजीन निकाली थी, जो पत्रिका निकाली थी, पुस्तक की रचना भी किया था। आगे चलें, सत्यशोधक समाज ने संगठित किया था किसको? महाराष्ट्र में एक जाति विरोधी आंदोलन को। जाति विरोधी आंदोलन मतलब ब्राह्मण, इन्होंने ब्राह्मण जाति या ब्राह्मण जाति के ही खिलाफ इन्होंने आंदोलन शुरू किया था। आगे चलें, वह बंगाली नेता जिसने सामाजिक धार्मिक सुधारों का विरोध किया और रूढ़िवादिता का समर्थन किया। देखिए राधाकांत देव, ये राधाकांत देव वो थे जिन्होंने राजा राम मोहन रॉय का विरोध किया, सभी का, कहने का मतलब पूरे सामाजिक सुधार आंदोलन आंदोलन का ही विरोध किया। इन्होंने कहा कि रूढ़ी, जो रूढ़ी प्रथाएं हमारी हैं वो इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है, समाज में धर्म में सुधार की कोई ज़रूरत नहीं है। ये ये आ, कि, किसका विचार था? राधाकांत देव का विचार था। राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? शिवदयाल साहब थे। आगे चलें, महाराष्ट्र का वह सुधारक जिसे लोकहितवादी कहा जाता है, तो वो थे गोपाल हरि देशमुख थे। महाराष्ट्र में विधवा पुनर्विवाह हेतु अभियान का नेतृत्व किसने किया था? विष्णु परशुराम पंडित ने किया था। किसने? विष्णु परशुराम पंडित ने किया था। आगे चलते हैं, उन्नीसवीं सदी के महान पारसी समाज सुधारक कौन थे? बहराम जी मालाबारी। आपको पता है ये पारसी समाज से संबंधित थे और इन्होंने पारसी समाज में सुधार की बात किया था। The age of consent act पारित हुआ था, कब पारित हुआ था? अठारह सौ इक्यानवे में। इसी को हिंदी में कहते हैं सम्मति आयु अधिनियम। उस समय कौन था अच्छा गवर्नर जनरल? आपको पता है कि अठारह सौ इक्यानवे में गवर्नर जनरल कौन हुआ करता था? उस समय था लैंसडाउन। कौन था? लैंसडाउन अठारह सौ इक्यानवे में। इसमें क्या था? इसमें था कि 12 साल से कम आयु के बच्चों के विवाह पर रोक लगा दी गई। 12 साल से कम आयु के जो बच्चे थे उनके विवाह पर रोक लगा दी गई, स्पेशली लड़कों के बारे में बात हो रही है यहाँ पर। आगे चलें, देखिए ये पूरा एक किसी के बारे में स्टेटमेंट कहा गया है यहाँ तक पूरा, और पूछ दिया गया कि इस, किसके बारे में कहा जा रहा है। तो ज़रा पढ़ते हैं किसके बारे में चीज़ें कही जा रही हैं। देखिए, उसका प्रधान संबल था सामाजिक और धार्मिक सुधार। उसने सामाजिक बुराइयों के निराकरण के लिए विधान निर्माण का सहारा लिया, बाल विवाह, पर्दा प्रथा के उन्मूलन के लिए अविराम परिश्रम किया, सामाजिक समस्याओं पर राष्ट्रीय स्तर पर विचार विमर्श को प्रोत्साहन करने के लिए उसने भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन किया, जिसके अधिवेशन बहुत वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ साथ होते रहे। इस उद्धरण में संकेतित व्यक्ति हैं कौन है?
महादेव गोविंद रानाडे। इन्हीं के बारे में ये सारी बातें कही जा रही थी। ये सवाल थोड़े से टफ भी हो जाते हैं, कभी-कभी आसान भी हो जाते हैं। आसान कैसे? जैसे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन किया, बाकी ऊपर की चीज़ें हमको पता है कि नहीं पता है उससे मतलब ही नहीं है। अगर हमको ये पता हो कि भारतीय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का उद्घाटन किया उन्होंने, तो हम तुरंत सेलेक्ट कर लेंगे महादेव गोविंद रानाडे के बारे में। आगे चलें, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के समय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का गठन किया और इसके गठन के लिए उत्तरदायी कारण क्या था? नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस, ठीक है, राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ देखना होगा कि देखिए, पहले अच्छा इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने कार्यक्रम में सामाजिक सुधारों को नहीं रखना चाहती थी, इसीलिए प्रस्तुत उद्देश्य के लिए उसने अलग से संगठन बनाने का सुझाव दिया। अब जरा यहाँ पर समझना जरूरी है इस चीज़ को कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के समय राष्ट्रीय सामाजिक सम्मेलन का गठन क्यों करना पड़ा, नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस का गठन क्यों करना पड़ा। देखिए, जब जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है और उसके उदारवादी चरण तक, उदारवादी चरण तक कहने का मतलब वो अपने एक शिशु अवस्था में थी, ठीक है। उस समय ज़रूरी था कि देश के लोगों को एक किया जाए, जो नेता हमारे हैं उनकी विचारधाराओं को एक किया जाए और उनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना को जगा करके स्वतंत्रता के आंदोलन को आगे बढ़ाया जाए, ठीक। अगर इसमें, अगर इसमें समाज के मुद्दे को उठा दिया जाता, धर्म के मुद्दे को उठा दिया जाता, सामाजिक सुधार के मुद्दे को उठा दिया जाता, तो शायद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इतनी परिपक्व नहीं बन पाती। क्यों? जैसे मान लीजिए कि उसमें अगर उठा दिया गया कि हिंदू धर्म में सुधार होना चाहिए, मुस्लिम धर्म में सुधार होना चाहिए, तो जो कांग्रेस में मुस्लिम सदस्य हैं, हिंदू सदस्य हैं, क्या उनके विचारों में मतभेद नहीं हो सकता? कुछ मुस्लिम भाई ऐसे भी हो सकते हैं जो कह दें कि नहीं, हम धर्म में सुधार नहीं चाहते, हम कांग्रेस छोड़ रहे हैं। कुछ हिंदू ऐसे हो सकते हैं जो कहें कि नहीं, हम हिंदू धर्म में सुधार नहीं चाहते, हम छोड़ रहे हैं कांग्रेस। तो कांग्रेस कभी मजबूत बन ही नहीं पाती, ठीक है। इसी वजह से कभी कांग्रेस के अंदर से सामाजिक सुधार की बात नहीं होती है और इसके लिए एक अलग से संगठन बना दिया जाता है, नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस। क्लियर हो गया? चलिए आगे चलते हैं। केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने नारी शिक्षा के लिए आंदोलन चलाया, ये बात आपको पता है। केशव चंद्र सेन, लेकिन जब वो अपने ही बच्ची का विवाह कर देते हैं तो इनका खुद का ही संगठन विभाजित हो जाता है और इन्होंने एक सर्वोदय समाज की भी स्थापना किया था। विनोबा भावे ने, विनोबा भावे ने शरणार्थियों में काम करने के लिए एक सर्वोदय समाज की स्थापना किया था और केशव चंद्र सेन ने ब्रह्म समाज के केशव चंद्र सेन के नेतृत्व में ब्रह्म समाज ने नारी शिक्षा के लिए काम किया था। 1856 में कानून पारित हुआ था, धार्मिक असुविधा कानून और हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून। ये बात आपको पता है कि यही वो कानून है जहाँ पर विधवाओं को पुनर्विवाह की अनुमति मिलती है और उनके बच्चे जो होंगे उनको वैध संतान का दर्जा मिलता है हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून में। ये कब पारित होता है? 1856 में। आगे चलें, डी के कर्वे, डी के कर्वे का नाम क्यों जाना जाता है? डी के कर्वे का नाम जाना जाता है स्त्री शिक्षा के लिए, स्त्री शिक्षा को प्रमोट करने के लिए, विधवा पुनर्विवाह को प्रमोट करने के लिए जाना जाता है। आगे चलते हैं। वह व्यक्ति जिसने विधवा पुनर्विवाह के लिए संघर्ष किया और उसे कानूनी रूप से वैध बनाने में सफलता प्राप्त किया, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, यही वो नाम है जिसकी वजह से, जिसकी वजह से 1856 का हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून पारित हो पाता है। इसमें ईश्वर चंद्र विद्यासागर का काफ़ी रोल था। क्लियर हो गया? चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिए सही कथन है, यहाँ पर स्टेटमेंट सही दे दिए गए हैं तो उनको हम देख लेते हैं। अठारह में विलियम बेंटिक ने सती प्रथा को कानून के द्वारा अपराध घोषित कर दिया, ये बात पता है। अठारह सौ छप्पन में हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम आता है और 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा आर्य समाज की स्थापना की जाती है। तो यहाँ पर कोई कुछ था नहीं ऐसा। अठारह के एक्ट फाइव के तहत क्या किस चीज़ को गैर कानूनी बना दिया गया? दासता को या दास प्रथा को एलन बरो के ही पीरियड में, आपको पता है ना, अठारह और यहीं पर अठारह में ही सिंध का विजय कर लिया जाता है अंग्रेजों के द्वारा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज एक्ट को पारित कराने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई थी? केशव चंद्र सेन ने। ठीक है, नेटिव मैरिज एक्ट को पारित करवाने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? वो थी केशव चंद्र सेन ने। इसमें भी बाल विवाह को ही रोकने की बात हो रही थी। बाल विवाह प्रथा को नियंत्रित करने के लिए अठारह सौ बहत्तर के सिविल मैरिज एक्ट में, सिविल मैरिज एक्ट ने लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र निर्धारित किया था। कितना? चौदह वर्ष। ठीक है, उसी की बात हो रही है, नेटिव मैरिज एक्ट, सिविल, यहाँ पर सिविल मैरिज एक्ट, बात वही है। अठारह सौ तिरपन में जन्मे ये पश्चिमी भारत के पारसी थे। अब फिर से वही स्टेटमेंट आ गया, एक लंबी कहानी दे दी जाएगी और पूछ दिया जाएगा ये कौन थे। तो ये बहराम जी मालाबारी के बारे में बात हो रही है। इन्होंने Voice of India, Indian Spectator के संपादक थे। इन्होंने एज ऑफ कंसेंट एक्ट के पक्ष में प्रमुख संघर्षकर्ता थे। देखिए, बहराम जी मालाबारी के ही संघर्ष की वजह से जो सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे में आया था, जिसे एज ऑफ कंसेंट एक्ट भी कहते हैं, इन्हीं के प्रयासों का ये परिणाम था बहराम जी मालाबारी के नेतृत्व में। आगे चलें, शारदा एक्ट के बारे में है। शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु निर्धारित की गई थी। पहले तो आप शारदा एक्ट के बारे में जानें तो शारदा एक्ट जो था वो आया था 1930 में। उस समय हमारे यहाँ वायसराय कौन था? लॉर्ड इरविन। ठीक है, लॉर्ड इरविन था। 1930 में शारदा एक्ट आता है। उसमें क्या कहा गया था? उसमें लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु 18 साल कर दिया गया था और लड़कियों के लिए 14 साल कर दिया गया था। ठीक है, न्यूनतम आयु की बात हो रही है तो यहाँ पर लड़कों की विवाह की आयु 18 साल और लड़कियों की विवाह की आयु 14 साल। क्लियर हो गया। चलिए, शारदा एक्ट संबंधित था किससे? बाल विवाह पर प्रतिबंध से। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? मैडम एच पी ब्लावत्स्की ने और कर्नल अल्काट ने। तो यहाँ पर एक ही नाम दिया गया, कोई दिक्कत नहीं।
भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की सफलता मुख्यतः थी किसकी वजह से? एनी बेसेंट की वजह से। क्लियर हो गया। यहाँ पर आपको मैच करवाना है। राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज से संबंधित थे, दयानंद सरस्वती आर्य समाज से संबंधित थे, विवेकानंद जी रामकृष्ण मिशन से संबंधित थे और महादेव गोविंद रानाडे प्रार्थना समाज से संबंधित थे। फिर से यहाँ पर मैच करवाना है आपको। थियोसोफिकल सोसाइटी, एनी बेसेंट, प्रार्थना समाज, आत्माराम पांडुरंग, ठीक है, आत्मीय सभा, राजा राम मोहन रॉय, भारतीय ब्रह्म समाज, केशवचंद्र सेन, राधा स्वामी सत्संग, तुलसीराम। ठीक है, ये चीज़ें तो आपको पता ही होगी। यहाँ पर एक नया नाम आ गया, राधा स्वामी सत्संग तुलसीराम। हालांकि स्थापना शिवदयाल साहब ने किया था। ठीक है, आगे चलते हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना कहाँ होती है? कलकत्ता में। मानव धर्म सभा सूरत में, आर्य समाज मुंबई में, नदवा उल उलमा, ठीक है, ये लखनऊ में इसकी स्थापना हो जाती है, होती है। मुस्लिम धर्म में सुधार से संबंधित है ये नदवा उल उलमा। आगे चलते हैं, कुछ चीज़ें और हैं, रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से। Satya Shodhak Samaj Jyotiba Phule, Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh Sir Syed Ahmad Khan इनसे संबंधित थे। तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ टैगोर और the Servant of India Society, ठीक है, the Servant of India Society की स्थापना किसने किया था? गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए M C Setalvad, B N Rao, Alladi Krishna Swami Ayyar प्रख्यात सदस्य थे। किसके थे? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के, जिसकी स्थापना किसने किया था? गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। आगे चलते हैं, बहुजन समाज का संस्थापक कौन था? मुकुंद राव पाटिल। ठीक है, बहुजन समाज का संस्थापक मुकुंद राव पाटिल। ये बहुजन समाज पार्टी नहीं बल्कि ये उस टाइम की बात हो रही है। आगे चलते हैं, नाडारों द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार की मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में भयंकर दंगे हुए थे। कहाँ पर? तिरुनेलवेली में। ठीक है, तिरुनेलवेली में। अब देखिए यहाँ पर एक स्टेटमेंट है, बाल गंगाधर तिलक साहब ने कहा था कि यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करते हैं तो मैं उन्हें कभी भगवान नहीं मानूंगा। ये बात किसने कही थी? बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। अब यहाँ पर देखिए एक मैच करवाना फिर से आपको है कि राजा राम मोहन रॉय ने क्या कहा था। उन्होंने कहा कि हिंदू धर्म का शुद्धतम रूप उपनिषदों में निहित है। ठीक है, उपनिषद में निहित है। केशवचंद्र सेन ने कहा कि ब्रह्मवाद को, ब्रह्मवाद को विश्व धर्म बनाना चाहिए, ब्रह्मवाद को विश्व धर्म बनाना चाहिए। दयानंद सरस्वती ने हिंदू धर्म की पहचान वेदों में संस्थापित धर्म से किया। देखिए यही अंतर है राजा राम मोहन रॉय और दयानंद सरस्वती में। इन्होंने वेद को इम्पोर्टेंट माना, जबकि राजा राम मोहन रॉय ने इन्होंने माना उपनिषदों को, इन्होंने उपनिषदों को हिंदू धर्म का शुद्धतम रूप माना। और उपनिषद और वेदों में बहुत अंतर है। ठीक है, उपनिषद ज़्यादा तार्किक हैं, लॉजिकल हैं, जबकि जो वेद हैं वेद आप मान सकते हैं कि ज़्यादा धार्मिक रूप से दृष्टिकोण से वो इम्पोर्टेंट है। आगे देखें तो रामकृष्ण परमहंस, इन्होंने ईश्वर तक पहुँचने के कई मार्ग हैं, इन्होंने बताया कि ईश्वर तक पहुँचने के कई मार्ग हैं, आप जिस भी रास्ते से जाना चाहते हो जाइए। इसीलिए रामकृष्ण परमहंस की मृत्यु के बाद जब विवेकानंद साहब ने स्थापना करते हैं और उसके उन्होंने क्या कहा था, राजयोग, कर्मयोग, धर्मयोग, ओ सॉरी कर्मयोग, राजयोग, ठीक। तो इन्होंने जो योग, कई योग बताए, इसके पीछे रीज़न क्या था? उन्होंने यही रीज़न था कि उन्होंने कहा कि ईश्वर तक पहुँचने के कई मार्ग हैं, ठीक है, आप किसी भी कर्म से, योग से पहुँच सकते हैं ईश्वर तक। आगे चलते हैं, समाज सुधारक जो संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाने जाते हैं वो कौन? दयानंद सरस्वती, ईश्वरचंद विद्यासागर और राजा राममोहन रॉय। राजा राममोहन रॉय को लगभग बारह, आठ या बारह भाषाओं का ज्ञान था, कई भाषाओं का ज्ञान था इनको। ईश्वरचंद विद्यासागर, दयानंद सरस्वती, ये सभी संस्कृत भाषा में प्रवीणता हासिल किए हुए थे। यहाँ पर फिर से बताना है आपको कि सही कथन क्या है। देखिए, ब्रह्म समाज जो था वो एकेश्वरवाद का समर्थन करता था, ठीक है, एकेश्वरवाद का, तभी तो इसने मूर्ति पूजा वगैरह को कहा कि ये कहीं से भी उचित नहीं है। आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने किया। आगे चलें, भारत में नारी आंदोलन का प्रारंभ हुआ था ज्योतिबा फूले की प्रेरणा से। ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन और आर्य समाज में समानता क्या थी? आपको तीनों में समानता ढूंढना है, ठीक है। ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज, तीनों ने ही, तीनों ही जो थे वो राजनीतिक उद्देश्य के लिए नहीं बनाए गए थे। तीनों का उद्देश्य क्या था? तीनों का उद्देश्य था देशभक्ति के विकास में सहायता करना। दूसरी बात, समाज में सुधार को लेकर भी ये इम्पोर्टेंट थे। आगे चलते हैं, डॉक्टर एनी बेसेंट थियोसोफिस्ट थी, थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित थी और इन जो इसका मुख्यालय है वो कहाँ पर? मद्रास अडयार में है, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना किया, ये सही कथन के बारे में था। दारुल उल उलूम की स्थापना मौलाना हुसैन अहमद ने किया था देवबंद में, यूपी में, ठीक। दारुल उलूम आज भी चर्चा में बने रहते हैं। आगे चलते हैं, देवबंद आंदोलन यूपी में आरंभ हुआ कब से? अठारह से। 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन किसके विरुद्ध था? ठीक है, 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुद्ध था। हाली पद्धति, हाली पद्धति का संबंध किससे था? बंधुआ मजदूर से था, ठीक है। तो अब इसके बाद आता है कांग्रेस से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाएँ, लेकिन इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि मेरे लिए आपका मोटिवेशन यही होगा। मेरे लिए आप इतना तो कर सकते हैं कि चैनल सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और ये मुझे मोटिवेट करेगा कि मैं आपके लिए ये वीडियोस लाता रहूँ और आपके लिए हेल्पफुल होते रहें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep smiling.